Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं हिंदुस्तान जिंक के बारे में। हिंदुस्तान जिंक के करंटली हम डेली चार्ट पर हैं। हमारे ही मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है एनालिसिस के लिए, तो अगर आपको भी ऐसे किसी भी स्टॉक पर एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं। अभी के लिए अगर हम इसका चार्ट देखें, ये मैंने आपको पहले ब्रेकडाउन के टाइम में सजेस्ट किया था कि यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल रहा है, तो इस स्टॉक से टोटली निकल जाना चाहिए, अवॉइड कर सकते हैं अभी के लिए आप इसको। और अगर आपने वहाँ पर अगर नहीं निकाला है तो अभी बहुत अच्छे खासे लॉसेस में आप हैं। सेम चीज़ एक पॉइंट है, जब इस टाइप का बाइंग आ रहा होता है, सबको स्टॉक अच्छा लगता है और उस टाइम में अगर कोई बाइंग सेलिंग सजेस्ट भी करता है तब भी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे अगर आप अभी के टाइम में ट्रेंट स्टॉक को अगर देखते हैं, स्क्रीन पर मैं लगा दूंगा चार्ट, अगर आप देखोगे सेम टाइप से मूव कर रहा है, लेकिन अभी किसी को सेलिंग नहीं दिखेगा, ना ही कोई मानेगा। लेकिन जब सेलिंग आना स्टार्ट होता है तो कुछ इस टाइप से आपको फिर करेक्शन वहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। अभी के लिए अगर हम बात करें, इसमें वीकली चार्ट पर आ जाते हैं एनालिसिस के लिए, तो जैसे 90 डिग्री एंगल में ये ऊपर गया था, जैसा ऊपर गया था सेम वैसा ही नीचे आ रहा है और ये पूरा फॉल करेगा। रीज़न क्या है कि इसके बीच में कहीं पर भी कोई सपोर्ट नहीं है जहां पर मार्केट वेट करे या आ, कोई सपोर्ट बना ले। तो इसके लिए दो लेवल्स हैं। सबसे पहले अभी 400 का लेवल है, 400 से 420 का लेवल, लेकिन मुझे नहीं लगता यहाँ पर सपोर्ट लेगा। ये ऑलमोस्ट 360 रुपी तक आ सकता है, 350 के आसपास तक ये लेवल्स पर ईजिली आ सकता है। ठीक है, तो फिलहाल कभी भी ये मत सोचिएगा कि इतना गिर गया है और कितना गिरेगा। 700 रुपये का स्टॉक है, 500 में ले लेते हैं, 400 में ले लेते हैं, ये गलती कभी मत करिएगा। वेट करिएगा, आने वाले टाइम में अगर आपको अच्छे लेवल्स मिलते हैं यहाँ पर तो प्लान करिए बाय करने का, वो भी कुछ टाइम के बाद। अगर आपको एग्जाम्पल देखना है, I R C T C देखिएगा, 2021 या 22 में एक हाई लगाया था जो कि स्प्लिट के बाद अभी 1200 का हो गया है। उस टाइम में करीब शायद छः हज़ार साढ़े छः हज़ार का था, ठीक है, स्प्लिट होने से पहले। वहाँ से फॉल किया, करीब दो साल साइडवेज गया है। और ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं, अगर आप मुझे मैसेज करोगे मैं ऐसे आपको 10 स्टॉक दिखा सकता हूँ सेम कंडीशन के। तो होता क्या है, जब इस टाइप के स्टॉक इस टाइप का मोमेंटम देते हैं और फिर जब फॉल करते हैं तो उसके बाद एक साल, डेढ़ साल, दो साल कंटिन्यू साइडवेज जाते हैं, तब जाकर कोई मोमेंटम देखने के लिए मिलता है। तो इसको अगर ये सेलिंग आ जाता है तब भी डायरेक्टली बाइंग प्लान नहीं करना चाहिए। तो अगर आप लेवल मार्क करना चाहें, ये लेवल्स हैं इसके, डेली चार्ट में आ जाइए। डेली चार्ट में जब आप आ जाएंगे तो अभी भी अगर आप इसका देखोगे तो ये जो सेलिंग आया, बहुत शार्प सेलिंग आया, एक रिकवरी दिया, कहाँ से रिकवरी आया, अपने इसी लेवल से। तो ये लेवल ऑलरेडी यहाँ पर खत्म हो चुका है। अब आता है इसका बॉटम, बॉटम मतलब ये वाला लेवल जो हमने मार्क किया हुआ है। तो ये लेवल अगर आप निकालता है यहाँ से तो डायरेक्टली 420 का लेवल है। अगेन सेम चीज़ है, यहाँ पर आकर फिर थोड़ा बहुत आपको बाउंस दिखेगा, जैसे यहाँ पर बाउंस आया था, इस टाइप का बाउंस यहाँ पर फिर आ सकता है। और यहाँ से जब ब्रेक करेगा तो डायरेक्टली 350 और 320 30 के आसपास के लेवल्स हैं। मिनिमम 360 तक तो आ जाएगा। रीज़न इसका यह है क्योंकि यहीं से ब्रेकआउट दिया था और फ्लो में होता क्या है, जिस टाइप के सेलिंग मोमेंटम में आ रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा हो सकता है और एक्स्ट्रा करेक्शन हो और फिर जाकर ये रिवर्स करके यहाँ पर वेट करना स्टार्ट करे और आने वाले टाइम में आपको फिर रिवर्सल देखने के लिए मिले। ये जो पूरा एनालिसिस मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, या हो सकता है आने वाले डेढ़ से दो साल लगे इसको पूरा बनने में, मतलब अभी एक डेढ़ दो महीने तीन महीने में पूरा फॉल करे, फिर रिकवरी देकर चार पाँच छः महीने यहाँ पर वेट करे, then जाकर ये रिवर्सल देने के लिए ट्राई करेगा वहाँ पर। तो इस तरीके से इस स्टॉक में मोमेंटम बन सकता है। फिलहाल कंप्लीटली नेगेटिव है, कोई बाइंग नहीं है, ना शॉर्ट टर्म ना लॉन्ग टर्म मिड टर्म, कुछ बाइंग नहीं है। सेलिंग के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। ये thirty percent twenty five percent का करेक्शन यहाँ तक आपको मिनिमम देखने के लिए मिल जाएगा आने वाले दो तीन महीने के आसपास, ठीक है। तो ये इसमें सेलिंग है और इसमें अभी कुछ प्लान नहीं कर सकते हो आप, सिर्फ एग्जिट ही प्लान कर सकते हैं अगर आपके पास ऑलरेडी है। अगर आप लॉन्ग टर्म होल्ड कर सकते हैं then अलग पॉइंट है वहाँ पर। लॉन्ग टर्म मतलब कम से कम दस साल, पंद्रह साल, बीस साल का टाइम फ्रेम, राइट। तो ये चीज़ याद रखिएगा, लॉन्ग टर्म मतलब दो महीने, चार महीने, छः महीने नहीं होता है। तो ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा। कंप्लीट नेगेटिव है, कुछ इसमें बोलने के लिए नहीं है। कंटिन्यू फॉल है और अभी भी कंटिन्यू करेगा तो आपको कम से कम 420 और 360 ये तो बहुत आसानी से देखने के लिए मिलने वाले हैं। यहाँ पर आकर जब वेट करता है then देखेंगे आगे कि कैसा मोमेंटम इस स्टॉक में होता है। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। या कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है तो अगर आप कुछ भी रियल मनी के साथ अगर प्लान कर रहे हैं तो आप अपनी एनालिसिस करें, उसके बाद ही कुछ भी बाइंग या सेलिंग के लिए प्लान करिए। Thank you so much.